तो इस कहानी की शुरुआत में हम एक स्कूल वैन को सुनसान रास्ते पर जाते हुए देखते हैं, जहां पर आगे ही वैन ड्राइवर को एक कार खड़ी हुई दिखाई देती है, जिसमें एक जूयुन नाम की लड़की बैठी हुई थी और यहाँ पर वो अपने पति किमसो से फोन पर बात कर रही होती है। यहाँ पर वो अपने पति से बताती है कि शायद उसकी गाड़ी का टायर पंचर हो गया है, हालांकि उसने मैकेनिक को कॉल कर दिया था जो कि कुछ ही देर में वहां पर आता होगा। अब क्योंकि मौसम काफी ज्यादा खराब था और यहाँ पर बर्फ भी गिर रही थी, तो वो वैन ड्राइवर जूयुन से बोलता है कि शायद आपकी गाड़ी खराब हो गई है, सो इसे मैं देख लेता हूँ। अब यहाँ पर उस आदमी की ये बातें किमसो भी सुन रहा था, इसीलिए वो जूयुन से कहता है कि वो गाड़ी का दरवाजा बंद ही रखे और वो उसे यहाँ पर मैकेनिक के आने तक का इंतजार करने के लिए कहता है। जिसके बाद किमसो अपना फोन बंद कर देता है क्योंकि उसे किसी जरूरी मीटिंग में जाना था। वहीं इधर वैन ड्राइवर जूयुन से बोलता है कि गाड़ी का टायर पूरी तरह से फट गया है, इसे बदलना होगा। लेकिन यहाँ पर जूयुन उसे शुक्रिया कहती है और बताती है कि मैकेनिक कुछ ही देर में यहाँ पर आता होगा, आप जा सकते हैं। यहाँ जूयुन की ये बात सुनकर वो आदमी अपनी वैन में जाकर बैठ जाता है, लेकिन ये वैन यहाँ से कहीं नहीं जाती, जो देखकर जूयुन बुरी तरह से डर जाती है। इसीलिए वो अपनी गाड़ी की फ्लैश लाइट जलाकर देखने की कोशिश करती है, पर ऐसा करते ही वो आदमी एक हथौड़े से जूयुन पर हमला कर देता है। और यहाँ पर मैं आपको ये बताना भूल गया था कि इस आदमी का नाम जैंग है, जो कि एक साइको किलर है। उसे लड़कियों को तड़पा कर मारने में काफी मजा आता है, इसीलिए वो बिना सोचे किसी पागल जानवर की तरह कार के शीशे को एक हथौड़े से तोड़कर जूयुन के सर पर उसी हथौड़े से कई बार वार करता है। और जब वो बेहोश हो जाती है तो जैंग उसे घसीटते हुए अपने अड्डे पर ले जाता है, जहां कुछ देर बाद जब जूयुन की आंखें खुलती हैं तो वो काफी ज्यादा घबरा जाती है। साथ ही यहाँ पर जूयुन के साथ हमें भी यह एहसास हो जाता है कि जैंग जिंदा ही उसके शरीर के कई टुकड़े करने वाला है, क्योंकि यहाँ पर वो चाकू को देख रहा था। यहाँ जूयुन के अंदर बोलने की हिम्मत तो नहीं होती, पर वो फिर भी हिम्मत कर कर जैंग से विनती करती है कि वो उसे ना मारे, जिस पर जैंग सिर्फ उसे तीन शब्द बोलता है कि क्यों ना मारूं। इसके जवाब में जूयुन उसे बताती है कि वो प्रेग्नेंट है, लेकिन इससे जैंग के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ता और वो उसे बुरी तरह से काटने लगता है। जिस दौरान जूयुन की अंगूठी पास ही के ड्रेनेज एरिया में गिर जाती है, लेकिन जैंग उस पर ज्यादा ध्यान नहीं देता और वो जूयुन के शरीर के टुकड़े को ठिकाने लगाने के लिए ले जाता है। जिसके बाद ये सीन सुबह पर शिफ्ट होता है, जहां पर हम एक ब्रिज के नीचे तीन लड़कों को देखते हैं, जिनमें से एक लड़के को जूयुन का कटा हुआ कान मिलता है और देखते ही देखते उस पूरी जगह को पुलिस घेर लेती है। यहाँ पर हम जूयुन के फादर को भी देखते हैं, क्योंकि वो नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी के चीफ थे। इस जगह से जूयुन के सभी बॉडी पार्ट्स पुलिस को मिल जाते हैं और जूयुन के कटे हुए सिर से उसकी पहचान होती है, जिसे देखते ही जूयुन के फादर बुरी तरह से टूट जाते हैं। साथ ही यहाँ पर जूयुन का पति किमसो भी मौजूद था और वो अपनी वाइफ की ये हालत देखकर सदमे में चला जाता है। जिसके बाद किमसो जूयुन के फ्यूनरल में शामिल होता है, जहां पर वो अपनी मरी हुई वाइफ से वादा करता है कि मैं उस इंसान से तुम्हारी मौत का बदला लेकर रहूंगा जिसने तुम्हें इतना दर्द देकर मारा है। अब क्योंकि किमसो अपने ही एक मिशन पर था, इसीलिए वो सबसे पहले अपने काम से दो हफ्तों की छुट्टी ले लेता है। यहाँ हम जान पाते हैं कि किमसो भी एक डिटेक्टिव है, इसीलिए वो अपने एक दोस्त से मिलता है जो कि उसे एक ऐसा कैप्सूल देता है जिसमें रिसीवर के साथ साथ ट्रैकर भी मौजूद था।
इस कैप्सूल को अगर किसी को खिला दिया जाए तो उसकी लोकेशन के साथ साथ उसकी पूरी बातें भी सुनी जा सकती हैं। इसके बाद किम्सो पुलिस और अपने फादर इन लॉ की मदद से चार ऐसे सस्पेक्ट की डिटेल निकलवाता है जो कि ये काम कर सकते थे। दरअसल ये सभी साइको किलर होने के साथ साथ serial killer भी थे। इनमें से जो पहला था वो लड़कियों का रेप कर कर उन्हें जान से मार दिया करता था, जिसे पकड़कर किम्सो काफी ज्यादा मारता है, लेकिन उसने जूयुन को नहीं मारा था, जिसका पता लगने के बाद किम्सो उसे काफी बुरी सजा देता है। यहाँ वो उस किलर के टेस्टिकल्स को एक हथौड़े से मारकर तोड़ देता है, जो सीन बहुत ही ज्यादा ब्रूटल था। इसके बाद किम्सो दूसरे सस्पेक्ट को पकड़कर उसे भी बहुत ही बुरी तरह से मारता है, लेकिन उसे पता लगता है कि उसने भी जूयुन की जान नहीं ली थी। हालांकि दोनों ही सस्पेक्ट्स की हालत बहुत ही खराब थी, जिसे देखकर पुलिस भी हैरान थी कि आखिर इतनी बुरी तरह से इन्हें कौन मार रहा है। दूसरी ओर हम जैंग को देखते हैं जो कि एक प्रोस्टिट्यूट को अपने अड्डे पर धोखे से ले आता है। फिर वो उसे बांधकर ऊपर लटक रहे एक भारी ब्लेड को झटके से नीचे गिराकर उस लड़की के सर को धड़ से अलग कर देता है। वहीं इस तरफ किम्सो भी तीसरे सस्पेक्ट के घर एक इंश्योरेंस एजेंट बनकर पहुंच जाता है और यहाँ हमें पता लगता है कि इस बार किम्सो सही आदमी के पीछे है, क्योंकि जिसको वो ढूंढते हुए यहाँ आया था उसका नाम ही जैंग था। जैंग की फैमिली से बात करने पर किम्सो को पता लगता है कि वो काफी साल पहले उन्हें बेसहारा छोड़कर यहाँ से चला गया था। साथ ही उन्हें नहीं पता होता है कि जैंग इस वक्त कहाँ पर है। अब जब किम्सो यहाँ से जा ही रहा होता है कि तभी उसकी नजर जैंग के बेटे पर पड़ती है, जिसे जैंग के ठिकाने का पता होता है और वो किम्सो को उसके बारे में बता देता है। जिस बारे में पता लगते ही किम्सो तुरंत उस जगह पर पहुंचता है जहां उसे लड़कियों के बहुत सारे कपड़े और चीजें मिलती हैं। फिर किम्सो एक कमरे के अंदर जाता है तो वहां की जमीन पूरी तरह से खून से रंगी हुई थी। साथ ही यहाँ पर किम्सो को जोयुन की अंगूठी भी ड्रेनेज से मिल जाती है, जिसे देखकर वो बहुत ही ज्यादा दुखी होता है और ये अंगूठी इस बात का सबूत थी कि जैंग ने ही जोयुन की जान ली है। इधर दूसरी तरफ हम जैंग को कुछ स्कूल की लड़कियों को ले जाते हुए देखते हैं, जिस दौरान जैंग की नजर उनमें से एक लड़की पर थी, इसीलिए वो उस लड़की को बेहोश कर कर अपने अड्डे पर ले आता है, जहां इस बार वो उस लड़की के साथ रेप करने की कोशिश करता है। जिस बीच बाहर से जैंग को किसी की आवाज आती है, मतलब कि कोई उसे उसके नाम से बुला रहा था। अब कोई उसका नाम जानता है, ये सुनकर जैंग काफी ज्यादा हैरान होता है। जिसके बाद वो वहां से बाहर जाता है तो वो देखता है कि उसके सामने किम्सो खड़ा था, जिसे देखकर जैंग समझता है कि वो कोई पुलिस वाला है, लेकिन किम्सो उसकी किसी भी बात का कोई भी जवाब नहीं देता और इस बात से बौखलाकर जैंग काफी तेजी से किम्सो पर हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन किम्सो उसे यहाँ पर बहुत ही बुरी तरह से मारता है। वो जैंग के मुंह को एक पॉलीथीन में लपेटकर उसका दम घोटने की कोशिश करता है और फिर किम्सो जैंग को एक पत्थर से उठाकर मारने ही वाला होता है, लेकिन फिर कुछ सोचकर वो अपने आप को रोक लेता है, क्योंकि उसने जैंग के लिए कुछ और ही सोच रखा था।
इसीलिए वो बेहोश जैंग के मुंह में वही कैप्सूल डाल देता है जो कि किमसो को उसके दोस्त ने दिया था। इससे होगा ये कि किमसो जैंग की सारी बातें सुनने के साथ साथ उसे ट्रैक भी कर पाएगा और जैंग को बिल्कुल भी एहसास नहीं होगा कि ट्रैकर उसकी बॉडी के अंदर ही है। फिलहाल जब जैंग को होश आता है तो वो खुद को वहीं पर पड़ा हुआ पाता है और साथ ही उसे अपने पास के लिफाफे के अंदर कई सारे पैसे भी मिलते हैं, जो कि जाहिर है कि किमसो ने ही वहां पर रखे होंगे ताकि जैंग अपना इलाज करवा पाए। और जैंग भी उठकर रोड पर एक गाड़ी को आते देखकर उससे लिफ्ट लेता है। यहाँ किमसो जैंग पर लगातार नजर बनाए हुए था। वहीं इधर गाड़ी के अंदर दो और आदमी होते हैं जिन्हें देखकर जैंग समझ जाता है कि ये लोग चोर हैं, इसलिए वो उन्हें भी जान से मार डालता है। और फिर जब वो गाड़ी की डिक्की खोलकर देखता है तो उसमें ऑलरेडी किसी की लाश होती है। मतलब कि ये लोग चोर नहीं बल्कि किलर थे जिन्होंने किसी का खून किया था और वो किसी की लाश को ठिकाने लगाने के लिए जा रहे थे। यहाँ जैंग उन तीनों की लाशों को वहीं पर फेंक कर आगे निकल जाता है। फिर वो एक हॉस्पिटल में पहुंचकर अपनी मरहम पट्टी कराता है, जहां उसे एक नर्स दिखाई देती है जिसे अकेला देखकर जैंग उसे भी मारने की कोशिश करता है। लेकिन इससे पहले जैंग उस नर्स को अपना अगला शिकार बना पाता कि तभी वहां पर किमसो पहुंच जाता है। यहाँ पर वो जैंग को बहुत ही बुरी तरह से मारता है। इसके बाद किमसो जैंग के हाथ को तोड़ने के साथ उसके पैर को बहुत ही अजीब तरीके से काट देता है, जिससे जैंग को इतना दर्द होता है कि वो वहीं पर बेहोश हो जाता है। फिर किमसो नर्स से जैंग की मरहम पट्टी करने के बाद उसे एक सुनसान रास्ते पर छोड़ने के लिए कहता है, जिस पर वो नर्स बिल्कुल ऐसा ही करती है जहां जब जैंग को होश आता है तो उसे काफी ज्यादा दर्द हो रहा होता है। अब यहाँ पर दोस्तों जैंग को ये समझ नहीं आ रहा होता है कि आखिर किमसो को उसके बारे में हर बार कैसे पता लग जाता है कि वो कहाँ पर है। यहाँ जैंग को शक होता है कि कहीं उसके आसपास किमसो ने कोई ट्रैकर तो नहीं लगाया, जिसे जैंग हर तरफ ढूंढने की कोशिश करता है लेकिन उसे कुछ भी नहीं मिलता। इसके बाद वो वहां से सीधा अपने एक दोस्त के घर जाता है जिसका नाम येन होता है। येन के साथ उसकी एक गर्लफ्रेंड भी रहती थी और येन भी एक serial killer था जिसे जवान लड़कियों का मर्डर कर कर उनका मीट खाने की आदत थी। जैंग येन से किमसो के बारे में बताता है। वो कहता है कि मुझे वो आदमी ना तो जीने दे रहा है और ना ही मरने दे रहा है, समझ नहीं आता है कि आखिर वो मुझसे क्या चाहता है। इस पर येन उससे बोलता है कि वो पक्का उन्हीं में से किसी लड़की का बॉयफ्रेंड या पति है जिन्हें तुमने मौत के घाट उतारा है और वो उसी दर्द को तुम्हें देना चाहता है जो उस लड़की ने मौत के वक्त सहा था। इन शॉर्ट वो तुम्हारे साथ खेल रहा है। फिलहाल इसके बाद येन अपनी अगली शिकार को मारने की तैयारी कर रहा होता है कि तभी वहां पर किमसो आ जाता है। वो येन को आते ही पीटना शुरू करता है, जिसे येन भी मारने की कोशिश करता है, पर किमसो उसके हाथ में एक स्क्रू ड्राइवर घुसाकर उसे काफी ज्यादा तकलीफ देता है। इसी बीच अचानक से जैंग आकर किमसो पर गोली चलाने लगता है, जिसका शोर सुनकर वहां पर येन की गर्लफ्रेंड भी आ जाती है। अब किमसो इन तीनों को काफी बुरी तरह से मारता है। वो जैंग और येन के सर पर तब तक वार करता है जब तक कि वो खून से पूरी तरह से लथपथ नहीं हो जाते। फिर यहाँ पर किमसो येन और उसकी गर्लफ्रेंड को पुलिस के हवाले कर कर उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करवा देता है।
और जैंग को वो अपने दोस्त के पास लेकर आता है, जहां किमसो का दोस्त जैंग के उस ट्रांसमीटर कैप्सूल के बारे में बातें करने लगता है। वो कहता है कि जब तक उस कैप्सूल को खाने वाले को लूज मोशन नहीं होते तब तक वो पूरी तरह से सेफ है। यहाँ किमसो अपने दोस्त को बीच में ही टोककर चुप करा देता है, क्योंकि उसी वक्त वहां पर जैंग बेहोश पड़ा था। लेकिन यहाँ पर दोस्तों जैंग ने वो कैप्सूल वाली बात सुन ली थी और वो बेहोश होने का नाटक कर रहा था, जिसके बाद फिर से किमसो उसे एक अनजान जगह पर छोड़ देता है। लेकिन इस बार जैंग पूरी तरह से तैयार था। उसे पता था कि किमसो उसकी बातें सुन रहा है, इसीलिए वो किमसो से कहता है कि अब तक तुम खेल का मजा ले रहे थे, लेकिन अब मैं तुम्हारे साथ खेलूंगा। तुम्हें अब पछतावा होगा कि तुमने मुझे पहले क्यों नहीं मार दिया। साथ ही जब जैंग एडमिट था तो उसने किमसो के हाथों में उसकी बीवी की रिंग देख ली थी, तो वो समझ चुका था कि किमसो जोयुन का पति है। अब असल में यहाँ पर जोयुन ने किमसो को अपनी प्रेगनेंसी की खबर नहीं दी थी, इसीलिए यह बात जैंग उसे खुद बताता है और कहता है कि वो अपने बच्चे के लिए जीने की भीख मांग रही थी। यहाँ जैंग पूरी डिटेल में किमसो से बताता है कि उसने कैसे जोयुन की जान ली है और फिर वो सीधा एक केमिस्ट की शॉप से लूज मोशन की दवा लेकर उन्हें खा जाता है, जिसके बाद उसे वो कैप्सूल अपने स्टूल में मिल जाता है, जिसके जरिए अभी तक किमसो उसे ट्रैक कर रहा था। इसके बाद जैंग एक आदमी को मारकर उसके मुंह में उस कैप्सूल को डाल देता है और फिर वो वहां से फरार हो जाता है। अब जब किमसो वहां पर पहुंचता है तो वो देखता है कि जैंग उस जगह से निकल चुका था। यहाँ किमसो को ये चिंता थी कि जैंग आखिरकार क्या करने वाला है, इसीलिए वो जैंग के दोस्त येन को टॉर्चर करके उससे पूछने की कोशिश करता है कि आखिर वो क्या करने वाला है, जिस पर येन बताता है कि तुमने उसे कई सारे मौके देकर बहुत बड़ी गलती कर दी है और क्योंकि अब वो तुम्हारे बारे में सब कुछ जानता है, इसीलिए वो तुम्हें और भी दर्द देने के लिए तुम्हारे करीबियों को नुकसान पहुंचाने से जरा भी नहीं कतराएगा। यहाँ पर किमसो को येन की बातों से ये समझ तो आ गया था कि अब शायद जैंग उसके फादर इन लॉ और उनकी दूसरी बेटी को मारने के लिए जाएगा, जिस गुस्से में वो येन के जबड़े को अपने दोनों हाथों से चीर डालता है और वो फिर तुरंत अपने फादर इन लॉ के घर जाने के लिए निकल पड़ता है। लेकिन अब तक जैंग वहां पर पहुंच चुका था। वो किमसो के फादर इन लॉ को मारने के बाद उनकी बेटी को भी मौत के घाट उतार कर उसकी लाश को सड़क पर फेंक देता है। और जब किमसो और पुलिस वाले वहां पहुंचकर ये सब देखते हैं तो वो इस मंजर को देखकर हैरान रह जाते हैं। इस पॉइंट पर किमसो को अपनी गलती का एहसास होता है और वो सोचता है कि मुझे जैंग को पहले ही मार देना चाहिए था। इसमें वो अपनी ही गलती समझता है, जिस दौरान किमसो को पता लगता है कि जैंग ने पुलिस को फोन किया है और अब वो सरेंडर करना चाहता है। अब असल में जैंग ऐसा इसलिए कर रहा था ताकि किमसो को हमेशा अपनी गलती का एहसास होता रहे और वो इस दर्द में जिंदगी भर रहे। मगर किमसो इस बार कुछ और ही सोचे बैठा था, क्योंकि जब जैंग पुलिस को सरेंडर करने ही वाला होता है तो वहां पर किमसो एक कार लेकर आता है और वो फिर जैंग को चलती हुई गाड़ी से पकड़कर घसीटते हुए उस जगह से ले जाता है। किमसो उसे उसी जगह पर लेकर जाता है जहां जैंग लड़कियों को टॉर्चर कर कर मारा करता था।
यहाँ जैंग किमसो से कहता है कि तुम जो डर मेरी आंखों में देखना चाहते हो वो तुम्हें कभी भी नहीं दिखेगा, जिस पर किमसो उसे कई तरीकों से टॉर्चर करता है जो देखकर किसी की भी रूह कांप जाए। इसके बाद किमसो एक बड़े से ब्लेड को रस्सी के सहारे बांधकर जैंग के सर के ऊपर लटका देता है, जिसका एक सिरा वो जैंग के मुंह में थमा देता है और दूसरा वो सामने के दरवाजे से बांध देता है, ताकि अगर कोई दरवाजा खोले तब भी जैंग मारा जाएगा और अगर उसने अपने मुंह की रस्सी छोड़ने की कोशिश की तब भी उसकी मौत होगी। किमसो इसके बाद वहां से बाहर निकल आता है और साथ ही वो जैंग के परिवार को कॉल कर कर यहाँ पर बुला लेता है, जो यहाँ पर आते ही जैंग को आवाज देने लगते हैं। वो सभी जब दरवाजे की तरफ बढ़ रहे होते हैं तो जैंग मुंह में रस्सी होने के बावजूद उन्हें चिल्लाकर रोकने की कोशिश करता है और इस पॉइंट पर हम जैंग की आंखों में वही मौत का डर देख पाते हैं जो उसके शिकार की आंखों में होता था। और जैसे ही उसकी फैमिली दरवाजा खोलती है वो ब्लेड नीचे गिर पड़ता है, जिससे जैंग का सर कटकर अलग हो जाता है। अब इस जगह किमसो ने वही कैप्सूल जैंग के पास छोड़ दी थी ताकि वो उसकी आखिरी चीख को सुन पाए, लेकिन शायद जैंग के मरने के बाद भी किमसो को शांति नहीं मिल पा रही थी, इसीलिए वो बहुत ही बुरी तरह से रोता है। यहाँ किमसो अपने बदले में इतना अंधा हो गया था कि वो डेविल का शिकार करते करते खुद कब एक डेविल बन गया उसे ये भी पता नहीं चला। वैसे भी कहा गया है कि अगर आप बदला लेने की चाहत रखते हो तो उसके पहले आप दो कब्रें खोद कर रख लो, एक उसके लिए जिससे आप बदला लेने वाले हो और एक अपने लिए। यहाँ किमसो का बदला तो पूरा हो चुका था, लेकिन उसे वो सुकून और शांति नहीं मिल रही थी जो उसके दिल को मिलनी चाहिए। हालांकि जैंग जैसे किलर को जैसी मौत मिलनी चाहिए थी उसे वैसी ही मौत मिली। और इसी के साथ दोस्तों ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। बाकी आप इस मूवी की स्टोरी को किस तरह से देखते हैं ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो दोस्तों ये था Hindi explanation I saw the devil movie का। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर रख लीजिए ऐसी और भी वीडियोस पाने के लिए।